रोजाना सुबह खाली पेट लो, जिंदगी भर नसों में ब्लॉकेज, जोड़ों का दर्द कभी नहीं सताएगा। हड्डियां आपकी वज्र के समान मजबूत हो जाएंगी। शरीर की 300 बीमारियां होंगी दूर। वात, पित्त और कफ से जुड़े सभी तरह के रोगों के लिए काल है ये चमत्कारी औषधि। खाने के एक दिन बाद से ही आपको इसका असर दिखाई देगा। नमस्कार दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको ऐसी चमत्कारी औषधियों के सेवन की विधि के बारे में बताएंगे दोस्तों, जिनका प्रयोग करके आप अपने पूरे शरीर को बिल्कुल निरोगी बना सकते हैं और अपने शरीर की हर तरह की बीमारी का इलाज कर सकते हैं। दोस्तों इन तीन सामग्रियों का सेवन करके आप अपने शरीर की 300 बीमारियों से बचे रहेंगे, यानी हर एक औषधि, हर एक सामग्री 100 बीमारियों पर भारी है। दोस्तों वात, पित्त और कफ से जुड़े दोष दूर हो जाएंगे। और दोस्तों हमारे शरीर में जो भी बीमारी होती है उसके पीछे वात, पित्त और कफ का दोष ही होता है। यानी इन तीनों के जब ये तीनों इम्बैलेंस होते हैं तभी हमारे शरीर में बीमारियां जन्म लेती हैं और ये जब तीनों सही रहेंगे तब आपको कोई भी बीमारी नहीं होगी। दोस्तों इन तीन सामग्रियों का सेवन करके आप डायबिटीज जैसी बीमारी को कंट्रोल में रख पाएंगे, मोटापे को कारगर तरीके से इलाज कर पाएंगे, अपने पेट की चर्बी को मक्खन की तरह पिघला पाएंगे। दोस्तों हड्डियों की कमजोरी बिल्कुल दूर हो जाएगी, आपकी हड्डियां वज्र के समान मजबूत हो जाएंगी और आपको जोड़ों और घुटनों के दर्द की समस्या कभी नहीं होगी। और वैसे भी दोस्तों ये जो हड्डियों की कमजोरी के कारण ही हमें मैक्सिमम जोड़ों और घुटनों के दर्द की समस्या होती है। दोस्तों आपकी नसों की ब्लॉकेज खुल जाएगी, खून में बुरे कोलेस्ट्रॉल की समस्या नहीं होगी, आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल सही होगा, आपके खून की गंदगी को यह नुस्खा साफ करेगा, जिससे कि आपके चेहरे पर भी नया ग्लो आएगा, आपका चेहरा खिल जाएगा। दोस्तों इसका सेवन करने से आपको हार्ट ब्लॉकेज और heart attack जैसी बीमारियों से बच रहेंगे, आप दिल की बीमारियां आपके आसपास भी नहीं आएंगी। pet ke rogon का कारगर इलाज है, पेट में गैस, kabj और acidity की समस्या दूर हो जाएंगी और ऐसा होगा इन तीन सामग्री के सेवन से। तो चलिए पहले आपको बताते हैं कि ये तीन सामग्री है क्या-क्या, उसके बाद आपको बताएंगे कि आपने इनका सेवन करना कैसे है। तो चलिए दोस्तों इसमें जो पहली मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों अजवाइन। दोस्तों अजवाइन में प्रोटीन, फैट, फाइबर और मिनरल जैसे calcium, फास्फोरस, आयरन भरपूर मात्रा में होते हैं, जो आपकी सेहत के लिए बहुत अधिक उपयोगी हैं।
दोस्तों, अजवाइन का सेवन करने से सर्दी जुकाम, बहती नाक और ठंड से आपको तुरंत निजात मिलती है। इसमें भरपूर मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट होते हैं जो आपके शरीर की बहुत सारी बीमारियों का इलाज करते हैं। ये छाती में जमा कफ से आपको छुटकारा दिलाते हैं। और दोस्तों, अजवाइन का सेवन बहुत अधिक चमत्कारी है। अब जानते हैं कि आपने अजवाइन का सेवन करना कैसे है, उसके बाद बताएंगे इनकी टाइमिंग के बारे में आपको। दोस्तों, अजवाइन का सेवन आपने क्या करना है, एक चम्मच अजवाइन लेकर आपने रात भर के लिए एक गिलास पानी में भिगोकर आपने रख देनी है और सुबह खाली पेट दोस्तों आपने उस अजवाइन के पानी को उबालना है और उबाल कर उसका सेवन करना है। हल्का गर्म ही आपने सेवन करना है। आप उसमें अपने स्वाद के लिए शहद का प्रयोग भी कर सकते हैं यदि आपको डायबिटीज की समस्या नहीं है तो। इस तरीके से आप इसका सेवन कर सकते हैं और ये सेवन आपने सुबह खाली पेट कर। एक तरीका इसका ये हो गया, या आप हल्का गुनगुना पानी लें और आधा चम्मच अजवाइन का सुबह फांकी मार लें। आप ऐसे भी इसका सेवन कर सकते हैं। अब जो दूसरी इसमें मुख्य सामग्री है वह है दोस्तों सौंफ। दोस्तों, सौंफ के फायदों के बारे में कौन नहीं जानता। सौंफ का दूध तो आपने कभी ना कभी पिया होगा। यह आपकी याददाश्त को बढ़ाता है। सौंफ में calcium, सोडियम, आयरन, पोटासियम जैसे खनिज भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं दोस्तों। और वैसे भी बहुत सारी बीमारियों का इलाज करने में सौंफ एक कारगर औषधि की तरह काम करती है। या आपके पेट की चर्बी को कम करना हो, आंखों की रोशनी को बढ़ाना हो या दिल की बीमारियों का इलाज करना हो, दोस्तों ये कारगर औषधि की तरह काम करती है। अब जानते हैं कि आपने इसका सेवन करना कैसे है। दोस्तों, सेम आपने सौंफ के साथ करना है। एक चम्मच सौंफ का आपने रात भर के लिए एक गिलास पानी में भिगो कर रख देना है और सुबह खाली पेट आपने उस पानी को भी पी लेना है और उन सौंफ के दानों को भी चबा चबा कर खा लेना है। एक तो तरीका ये हो गया। दूसरा, जब भी आप खाना खाएं, खाना खाने के आधे घंटे बाद आप सौंफ जरूर चबाएं, सौंफ के साथ थोड़ा सा गुड़। ये हो गई दूसरी सामग्री। अब जानते हैं तीसरी सामग्री के बारे में। दोस्तों, तीसरी है जीरा। दोस्तों, जीरा एक बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट है और साथ ही यह सूजन को कम करने और मांसपेशियों को आराम पहुंचाने में भी बहुत अधिक कारगर है। दोस्तों, इसमें फाइबर भरपूर मात्रा में पाया जाता है। यह iron, copper, calcium, potassium, manganese, zinc व मैग्नीशियम जैसे मिनरल का भी अच्छा सोर्स है। इसमें विटामिन ई, ए, सी और बी कॉम्प्लेक्स जैसे विटामिन भी खासी मात्रा में पाए जाते हैं। दोस्तों, यदि आपको khoon ki kami की समस्या है या आपको मोटापे की समस्या है तो ये बहुत कारगर औषधि है। हड्डियों को मजबूत बनाने का काम भी करती है क्योंकि ये calcium का भी खजाना है। दोस्तों, आपने जीरे का सेवन कैसे करना है, अपने जीरे को भी एक चम्मच जीरा रात को एक गिलास पानी में भिगो कर रख देना है। आपने उस jeere ke pani को सुबह खाली पेट उबालना है और उबालने के बाद आपने यदि उसमें स्वाद के लिए आप शहद मिलाना चाहें तो मिला सकते हैं। आप शहद डालकर इसका सेवन कर सकते हैं। ये भी काम आपने सुबह खाली पेट करना है। अब हो गया कि आपने इन तीनों का सेवन करना कैसे है। तो दोस्तों, आप एक वीक तो सेवन करेंगे अजवाइन और सौंफ। अगर आप सौंफ पानी में डालकर सेवन करना चाहते हैं तब एक वीक के बाद करेंगे। जैसे पहले वीक आपने अजवाइन का सेवन किया, दूसरे वीक आपने सौंफ का सेवन किया, तीसरे वीक आपने जीरे का सेवन किया, तब आप इस तरीके से सेवन करें। या आप दो चीजों का एक साथ सेवन कर सकते हैं। कैसे? अजवाइन आप सुबह लें और जो सौंफ है वो आप खाने के बाद लें। ऐसे ही जीरा आप सुबह लें और सौंफ खाने के बाद लें। यानी आपने इस तरीके से सेवन करना है और लगातार तीन वीक तक इनका सेवन करना है। और दोस्तों तीन वीक में ही आपको चमत्कारी रिजल्ट दिखाई देगा। पहले दिन से ही ये नुस्खा आपको अपना असर दिखाएगा और आपको अपने शरीर में महसूस होगा। आंखों की रोशनी को बढ़ाएगा, पेट की चर्बी को कम करेगा, डायबिटीज को कंट्रोल करने का काम करेगा, दिल की बीमारियों से बचाएगा, हड्डियों की कमजोरी को दूर करेगा, वात पित्त और कफ का भी कारगर इलाज है। तो दोस्तों देर किस बात की है, आप भी इस नुस्खे को आज ही अपने घर पर बनाएं और इस नुस्खे का प्रयोग करें और अपने शरीर की बीमारियों से छुटकारा पाएं। तो दोस्तों यह थी हमारी वीडियो। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज लाइक और शेयर जरूर कीजिए। इसके साथ में आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए और सब्सक्राइबर बटन के साथ जो बेल का आइकॉन है उसको भी दबा दीजिए ताकि आपको हमारी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आते रहे। धन्यवाद दोस्तों।